भारत की अध्यक्षता में हुई g20 summit न ही सिर्फ भारत के लिए बल्कि g20 ग्रुप और पूरे विश्व के लिए ऐतिहासिक थी। भारत ने इस समिट में अपने कूटनीतिक कौशल को दिखाया और यहाँ पर सभी g20 सदस्यों को साथ में लाकर New Delhi Declaration को अडॉप्ट किया। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Crazy GkTrick पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम भारत की अध्यक्षता में हुई g20 summit को डिस्कस करने वाले हैं। भारत की अध्यक्षता में किस तरह से g20 की तस्वीर बदलती है, भारत की अध्यक्षता में हमको क्या-क्या विशेष चीज़ें देखने को मिलती हैं और फाइनली इतिहास किस तरह से इस समिट को पीछे मुड़कर देखेगा, इन सभी बातों को आज हम इस वीडियो सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। g20 ग्रुप मिलकर 85% ग्लोबल जीडीपी को रिप्रेजेंट करता है, 75% ग्लोबल ट्रेड को रिप्रेजेंट करता है और दो तिहाई पूरी दुनिया की जनसंख्या को रिप्रेजेंट करता है। तो ये ग्रुप अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है। मगर यहाँ पर अगर हम दुनिया का जियोपॉलिटिकल सिनेरियो देखें तो यहाँ पर हमको वर्ल्ड कंट्रीज़ के बीच में ध्रुवीकरण यानी कि पोलराइजेशन देखने को मिलता है। एक तरफ रशिया चाइना ब्लॉक डेवलप हो रहा है और दूसरी तरफ हमको यूएसए लाइड वेस्टर्न कंट्रीज़ का ब्लॉक देखने को मिलता है। इसी परिप्रेक्ष्य में हमको g20 summit को देखना चाहिए। यहाँ पर लगातार ऐसी अटकलें लगाई जा रही थी कि सर्वसम्मति से कोई भी डिक्लेरेशन आना इम्पॉसिबल है, मगर भारत ने इस असंभव काम को संभव बनाया और यहाँ पर सर्वसम्मति से New Delhi Declaration को अडॉप्ट किया गया। ये तो एक अचीवमेंट है ही, साथ में यहाँ पर भारत ने पूरी कोशिश की कि एक बार फिर से g20 को पॉपुलराइज करा जाए, इसको लोकप्रिय बनाया जाए। भारत की अध्यक्षता में हम देखते हैं कि 200 मीटिंग ऑर्गेनाइज कराई गई 60 से ज़्यादा शहरों में, जिनमें 125 देशों के 1 लाख से ज़्यादा ऑफिसर्स ने पार्टिसिपेट किया। और g20 summit को सक्सेस बनाने के लिए भारत ने 4100 करोड़ रुपए भी खर्च करे। भारत के इन प्रयासों से g20 पुनर्जागृत होता है। और एक तरफ जहां पर हम देखते हैं कि इंटरनेशनल स्कॉलर्स ने g20 को इररेलेवेंट बोलना चालू कर दिया था, वहां पर भारत ने फिर से g20 को रेलिवेंट बनाया है और इस बात को इंश्योर किया है कि आने वाले समय में इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर g20 ग्रुप रेलिवेंट रहेगा। आने वाले समय में किस तरह से ये ग्रुप आगे बढ़ेगा, इसकी झलक हमको New Delhi Declaration में देखने को मिलती है। 83 पैराग्राफ के New Delhi Declaration को सर्वसम्मति से g20 ग्रुप ने अडॉप्ट किया है। वैश्विक ध्रुवीकरण को ध्यान में रखते हुए इस डिक्लेरेशन को अडॉप्ट करना ही अपने आप में सबसे बड़ा चैलेंज और इम्पॉसिबल टास्क था। इस अचीवमेंट के पीछे दो इंपॉर्टेंट बातें हैं। पहली है इंडिया की मिडिल पाथ पॉलिसी, मध्यम मार्ग की नीति, और दूसरी है यहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भूमिका। जिस तरह से उन्होंने पर्सनली g20 ग्रुप के सदस्य देशों के प्रमुखों से बातचीत करी, उसकी एक बहुत बड़ी भूमिका रही, जिस वजह से हम देखते हैं कि सर्वसम्मति से g20 ग्रुप ने New Delhi Declaration को अडॉप्ट किया। इसकी सफलता के पीछे ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका और इंडोनेशिया के साथ साथ जापान का भी बहुत बड़ा हाथ रहा। यहाँ पर इन देशों ने भी भारत के साथ मिलकर काम किया ताकि सर्वसम्मति से New Delhi Declaration को अडॉप्ट किया जा सके। आइए अब हम एक एक करके New Delhi Declaration के अंदर हमको जो इंपॉर्टेंट बातें देखने को मिलती हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर देशों के बीच में जो सबसे बड़ा इशू था वो था यूक्रेन इशू।
रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है। दुनिया में कहीं भी अगर इंटरनेशनल मीटिंग हो रही है और वो ग्रुप अगर अपने आप को मल्टीलेटरल ग्रुप बोलता है, विश्व को रिप्रेजेंट करने वाला ग्रुप बोलता है, और अगर वो यूक्रेन वॉर पर बात नहीं करेगा तो किस तरह से उस ऑर्गेनाइजेशन को, उस इंस्टीट्यूट को इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज करा जाए। तो यहाँ पर सबसे बड़ी bone of contention Ukraine issue ही था और इंडिया ने इस मुद्दे को बड़ी कुशलता से हैंडल किया। यहाँ पर New Delhi Declaration ये बोलता है कि हर G20 मेंबर स्टेट का अपना एक पोजीशन है यूक्रेन वॉर पर, मगर ये डिक्लेरेशन यहाँ पर ये बात साफ करता है कि किसी भी देश को किसी भी दूसरे देश के विरुद्ध फोर्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, सीमा को भंग नहीं करना चाहिए, हर देश को दूसरे देश की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को, सॉवरेनिटी को और पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस को रिस्पेक्ट करना चाहिए। इस डिक्लेरेशन में 83 में से 8 पैराग्राफ एक्सक्लूसिवली यूक्रेन वॉर और उसके इकोनॉमिक इम्पैक्ट पर हैं। इस डिक्लेरेशन के अंदर इस मुद्दे पर बात होना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि हमको g20 ग्रुप के अंदर ही पोलराइजेशन, ध्रुवीकरण देखने को मिलता है। एक तरफ रशिया और चाइना ग्रुप था और दूसरी तरफ हम देखते हैं जी सेवन कंट्रीज़ का ग्रुप और यूरोपियन यूनियन था। तो यहाँ पर सर्वसम्मति से इसको पारित कराना भारत की कूटनीतिक कुशलता को ही दिखाता है। अगली ऐतिहासिक चीज़ जो हमको इंडिया की प्रेसिडेंसी में देखने को मिलती है वो है अफ्रीकन यूनियन का g20 ग्रुप का मेंबर बनना। और यहाँ पर हमको यूरोपियन यूनियन के अलावा अब अफ्रीकन यूनियन भी देखने को मिलेगा और अफ्रीकन यूनियन के मेंबर बनने के बाद g20 ग्रुप अब g21 ग्रुप हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पर अब ये ग्रुप और ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव होगा। और जिस तरह से रिसेंट ईयर्स में अफ्रीकन कॉन्टिनेंट एक इकोनॉमिक पावर की तरह उभर रहा है और जो immense economic potential Africa hold करता है, उस दृष्टि से यहाँ पर अफ्रीकन यूनियन का मेंबर बनना ऐतिहासिक है। इसके लिए हम देखते हैं कि अफ्रीकन यूनियन के चेयरमैन एजली ओसोमानी ने इंडिया का धन्यवाद भी दिया है। इसके बाद अगली महत्वपूर्ण बात जो हमको इस डिक्लेरेशन में देखने को मिलती है वो है क्लाइमेट चेंज पर। ये डिक्लेरेशन क्लाइमेट फाइनेंसिंग के महत्व को पहचानता है। वर्ल्ड पावर्स अगर सीरियसली क्लाइमेट चेंज को रोकना चाहते हैं तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्लाइमेट फाइनेंसिंग को रिकॉग्नाइज करना, और ये डिक्लेरेशन इस बात को एक्नॉलेज करता है। यहाँ पर इस बात को एक्नॉलेज किया गया है कि 2030 से पहले डेवलपिंग कंट्रीज़ को 5.8 से लेकर 5.9 ट्रिलियन डॉलर्स की मदद लगेगी ताकि क्लाइमेट चेंज को रोका जा सके। साथ में यहाँ पर अगर हम 2050 तक नेट जीरो टारगेट को अचीव करना चाहते हैं तो 4 ट्रिलियन डॉलर का पर ईयर खर्चा हमको करना पड़ेगा क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजीज पर। इस बात को भी यहाँ पर एक्नॉलेज किया गया है। ये डिक्लेरेशन अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेज की बात भी करता है। यहाँ पर द ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस की बात की गई है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कदम रहेगा अगर हमको हमारी डिपेंडेंस फॉसिल फ्यूल से ख़त्म करनी है। ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस बनने से यहाँ पर ज़्यादा रिसर्च होगी और यहाँ पर नए नए तरीकों पर शोध किया जाएगा और ईजाद किए जाएंगे, जिससे यहाँ पर फॉसिल फ्यूल्स पर जो हमारी डिपेंडेंसी है उसको ख़त्म किया जा सके और बायोफ्यूल्स को और ज़्यादा यूज़ किया जा सके ताकि एयर पॉल्यूशन लेवल्स में गिरावट दर्ज की जा सके। इसके बाद हम देखते हैं कि ये डिक्लेरेशन एक और इंपॉर्टेंट चीज़ पर फोकस करता है, वो है India Middle East Europe corridor.
यहाँ पर एक कॉरिडोर बनाने की बात की गई है जो इंडिया, मिडिल ईस्ट और यूरोप को कनेक्ट करेगा। अगर इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये कॉरिडोर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर यूएस ने भी प्रॉमिस किया है कि वो इस कॉरिडोर में इन्वेस्ट करेगा। अगर इस प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली इंप्लीमेंट कर दिया जाता है तो ये चाइना के one road one belt initiative को टक्कर दे सकता है। ये तो आने वाला समय बताएगा कि कंट्रीज इस प्रोजेक्ट को लेकर कितनी सीरियस हैं। इसके अलावा इस डिक्लेरेशन के अंदर हमको आर्थिक मुद्दों पर कुछ अहम बातें देखने को मिलती हैं। खासकर यहाँ पर हर कंट्री इस बात पर एग्री करती है कि मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स को और ज़्यादा शक्ति प्रदान करना चाहिए। यहाँ पर इस बात को भी एक्नॉलेज किया गया है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का बनाना बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ फ्रेंड्स यहाँ पर जो वनरेबल कंट्रीज़ हैं, खासकर जो लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं और जिन कंट्रीज़ के ऊपर इसमें बहुत ज़्यादा कर्ज है, उनके लिए किस तरह से प्लानिंग की जाए ताकि वो इकोनॉमिक क्राइसिस को भी हैंडल कर सकें और कर्ज को भी धीरे धीरे चुका सकें। तो इस चीज़ को भी यहाँ पर कंट्रीज़ ने एक्नॉलेज किया गया है। और फ्रेंड्स यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करने की बात भी की गई है इस डिक्लेरेशन में। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम देखते हैं कि New Delhi Declaration हर इंपॉर्टेंट पहलू को छूता है और इंडिया की अध्यक्षता में हुई g20 summit एक ऐतिहासिक समिट बनती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इंडिया की अध्यक्षता में हुई g20 summit और New Delhi Declaration से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया है। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.